Welcome back to football story. Arsenal का मैच आपने देखा साउथहैम्पटन के अगेंस्ट। गेम जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त हुई, one of the best game of the season थी ये। और ये मैच था top spot versus relegation battle की टीम के दरमियान। मेरे ख्याल में arsenal जो है वो अपना टाइटल अब खो चुकी है। अब उनको टाइटल जीतना उनके लिए नामुमकिन सा हो चुका है, क्योंकि पिछले तीन गेम्स जो उन्होंने खेली हैं वो उन्होंने ड्रॉ किए हैं। और जब इन्होंने लिवरपूल के अगेंस्ट मैच ड्रॉ किया था और अपनी लीड को कंसीड किया था, तो मुझे, मैंने उस वक्त ही ये बात कही थी कि अब arsenal के लिए वापस आना बहुत मुश्किल होगा इस लीग में। arsenal काफ़ी अरसा, आई मीन शुरू से स्टार्ट से ऑलमोस्ट टॉप स्पॉट पर है, टॉप पोजीशन उन्होंने बना के रखी हुई थी टेबल पर। लेकिन अब जिस तरह जिस तरह सीज़न एंड की तरफ जा रहा है और वो चोक करते चले जा रहे हैं। पिछली तीन गेम्स उन्होंने छः पॉइंट लूज़ किए, तीनों गेम्स उन्होंने ड्रॉ की और पिछले पांच गेम्स ऐसी हैं जिसमें उनको कोई क्लीन शीट नहीं मिली। अब आज से जो आज का मैच हुआ है उसके बाद से जो सीज़न है वो अब मैनचेस्टर सिटी के हाथ में है, क्योंकि पहले ये शो arsenal रन कर रही थी और arsenal के ऊपर सबकी नज़रें थीं, लेकिन अब मैनचेस्टर सिटी के हाथ में शो है और वो इस शो को, Premier league के शो को रन करेंगे, क्योंकि अगली गेम Premier league में वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और मेरे ख्याल में वहीं पर ही टाइटल डिसाइड होगा जब Arsenal वर्सेस मैनचेस्टर सिटी होगा और इतिहाद स्टेडियम में ये गेम होगी। Arsenal अवे फ्रॉम होम खेलेगी और मैनचेस्टर सिटी इस वक्त बहुत बेहतरीन फॉर्मर भी फॉर्म में भी है और जिस तरह आपको मालूम है कि उन्होंने बायर्न म्यूनिख को भी काफ़ी कन्विंसिंगली हराया। तो मुझे यही लगता है कि यहाँ से अब arsenal के लिए टाइटल जीतना बहुत मुश्किल है। अगर आप टेबल पे बात करें तो arsenal 75 पॉइंट्स हैं arsenal के और उन्होंने दो गेम्स एक्स्ट्रा खेली हैं। 30 गेम्स मैनचेस्टर सिटी ने खेली है, उनके 70 पॉइंट्स हैं, पाँच पॉइंट्स का डिफरेंट है, लेकिन टू गेम्स इन हैंड है मैनचेस्टर सिटी के। अगला गेम बहुत क्रूशल है और अगर arsenal वो गेम जीतने में कामयाब नहीं होती तो मेरे ख्याल से arsenal फिर कम बैक करना उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। अगला गेम बहुत ही इंपॉर्टेंट है और दोनों टीम्स जो हैं वो पूरी कोशिश करेंगी कि वो मैच जीत जीतें और arsenal स्पेशली, क्योंकि arsenal मेरे ख्याल में ड्रॉ के लिए भी नहीं जा सकती, क्योंकि arsenal अगर ड्रॉ भी करता है और, और मैनचेस्टर सिटी अपनी अपनी बाकी की गेम्स जीत जाती है तो ऑब्वियसली मैनचेस्टर सिटी जो है वो एंड ऑफ द सीज़न में चैम्पियन बन जाएगी। अगर हम arsenal के रिमेनिंग फिक्चर्स के बारे में बात करें तो arsenal के फिक्चर्स भी काफ़ी डिफ़िकल्ट हैं, क्योंकि अगला गेम वेनसडे को उन्होंने मैनचेस्टर सिटी के अगेंस्ट खेलना है, फिर फिर उसके बाद Chelsea के अगेंस्ट, न्यूकासल, ब्राइटन, मतलब ये सारी बड़ी टीम्स हैं, फिर नॉटिंघम फॉरेस्ट और उसके बाद वुल्व्स के अगेंस्ट उनका आखिरी गेम होगा Premier league का। तो मुझे लगता नहीं है कि arsenal जो है वो सरवाइव कर पाएगा और लेकिन फुटबॉल है ऑब्वियसली फुटबॉल में आप कुछ भी एक्सपेक्ट जो है वो नहीं, आप मतलब आप कुछ सोच नहीं सकते कि क्या होगा, आपकी प्रेडिक्शंस जो है वो हमेशा ठीक नहीं हो सकती और ऑन the given day जो सी टीम अच्छा खेलती है वो जीत भी जाती है। लेकिन मुझे दुख होगा ज़रूर क्योंकि arsenal तो तकरीबन 20 साल हो गए थे उनको टाइटल उन्होंने नहीं जीता और ये इस बार लग रहा था कि arsenal ये टाइटल जीतेगा भी और काफ़ी कन्विंसिंगली भी जीतेगा। मैनचेस्टर सिटी ने जो है वो, वो काफ़ी इनको चेज़ किया और कंसिस्टेंटली चेज़ किया क्योंकि एक टाइम पे गैप काफ़ी बड़ा बन चुका था, लेकिन arsenal जो है वो अपने पॉइंट्स लूज़ करती गई और सिटी अपनी गेम्स जीतती चली गई और सिटी ने जो है वो बिल्कुल भी हालांकि सिटी चल चैम्पियंस लीग भी खेल रही थी और बाकी की कंपटीशन में भी जो डोमेस्टिक कंपटीशन है वहाँ पर भी अलाइव है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जब आपके पास स्क्वाड डेप्थ हो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी टाइटल रेस के लिए या आपको अपने अपना सीज़न अच्छा बनाने के लिए। सिटी का जिस तरह हमें पता है कि सिटी के पास ऑलमोस्ट हर पोजीशन के ऊपर कुछ ना कुछ बैकअप ज़रूर है, लेकिन arsenal को कहीं ना कहीं इंजरी क्राइसिस भी आया और arsenal इस वजह से भी अपनी टाइटल होप्स को मेरे ख्याल में तो अलाइव अभी मतलब अगर आज का आज की गेम में जो उन्होंने एक पॉइंट लिया, जो आखिरी दो मिनट में उन्होंने दो गोल किए एटी सेवन्थ और एटी नाइन्थ मिनट में, तो ये जो एक पॉइंट है इसकी वजह से arsenal अभी सर्वाइव कर रहा है Premier league में और टॉप पोजीशन पर सर्वाइव कर रहा है। अगर arsenal ये एक पॉइंट ना लेता तो शायद arsenal की होप्स बिल्कुल ही डैमेज हो चुकी होती, लेकिन still I think Manchester City is favourite. और अगर आज के मैच की हम बात करें तो पहला गोल जो कंसीड किया पहले ही मिनट में, गोलकीपर की एक मिस्टेक थी। पिछले दो दिन में हम लोगों को एक इस तरह की दो मिस्टेक्स देखने को मिली हैं। एक डीहा की तरफ से मैनचेस्टर यूनाइटेड के गोलकीपर कल सेविया के अगेंस्ट, और आज arsenal arsenal के गोलकीपर ने भी उसी तरह की मिस्टेक की और बॉल जो है वो ओपोनेंट प्लेयर को दे दी। जहाँ तक साउथहैम्पटन की बात है तो साउथहैम्पटन जो है वो मेरे ख्याल में जिस तरह उनकी पोजीशन है, ट्वेंटियथ पोजीशन पर है वो इस टाइम, और रेलीगेशन बैटल के लिए वो मतलब वो लड़ रहे हैं कि किसी तरह से रेलीगेशन से बाहर आ जाएं।
उन्होंने एक बेहतरीन गेम खेला और गोल स्कोर करने के बाद लो ब्लॉक लो ब्लॉक रखा और पीछे अपने ज़बरदस्त डिफेंडिंग भी की उन्होंने। लेकिन arsenal और मैं समझता हूँ कि arsenal का जो odegard एक प्लेयर है, आज जब मैं उनको मैच उन, उनको खेलते हुए देख रहा था तो मुझे ओजिल की झलक आ रही थी उनमें। और मुझे ऐसे ही लग रहा था कि अगर मुझे मालूम ना हो कि ये odegard खेल रहे हैं तो मुझे ऐसा ही लग रहा था कि ये ओजिल जो है वो वो खेल रहे हैं, क्योंकि इतना प्यारा बॉल कंट्रोल, ड्रिबलिंग उनकी लेफ्ट फुट पे बड़ा प्यारा उन लोगों उनका कंट्रोल है और उन्होंने एक बेहतरीन गोल भी स्कोर किया जिसकी वजह से arsenal जो है वो गेम में वापस भी आया। अब सिटी अगर मैच बराबर भी खेल लेती है arsenal के अगेंस्ट तो तब भी उनके लिए एडवांटेज होगा और ये एक पॉइंट जो आज का था वो कहीं ना कहीं arsenal के टाइटल होप को अलाइव रखा है उन्होंने। अब देखना ये होगा कि अगले वेडनेसडे को मेरे ख्याल में टाइटल डिसाइड हो जाएगा, या हो सकता है कि कुछ ऐसी सिचुएशन मैच में आ जाए कि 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 हम ये टाइटल रेस जो है वो आखिरी डे तक या लास्ट मैच तक जाए, लेकिन इस तरह मुझे लगता नहीं है। और manchestercity जो है वो मुझे लग रहा है कि अब उनके हाथ में टाइटल आ जाएगा। लेकिन ये एक तरफ दूसरी चीज़ भी देखने वाली ये है कि manchestercity क्योंकि यूसीएल में भी फाइट कर रहा है और उनका अगला मैच सेमीफाइनल में मैनचेस्टर सॉरी रियल मैड्रिड के अगेंस्ट होगा, तो आ, वो भी एक टफ गेम होगा। तो आपको जब इतने टफ कंपटीशन में और नॉकआउट स्टेजेस में जब खेलना होता है तो वो उस टाइम पर आपके प्लेयर्स जो हैं वो निचड़ जाते हैं बुरी तरह से, उनमें से सब कुछ निकाल उनको अपने सब कुछ निकाल देना पड़ता है, तब जाके उनको रिजल्ट्स जो हैं डिज़ायर्ड रिजल्ट्स रिजल्ट्स जो हैं वो मिलते हैं। तो ये तो थी Premier league की कहानी और अगली कहानी जो है Premier league में वो Pochettino के हवाले से है, Chelsea के हवाले से कि कौन होगा Chelsea का अगला मैनेजर। आ, आ, आज जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वो यही आ रही हैं कि Pochettino जो है वो काफ़ी ज़्यादा फेवरेट हैं इस टाइम Chelsea की कोचिंग जॉब के लिए, आ, और लुइस एनरिके और नेगल्समैन जो है वो इस टाइम पर Chelsea की लिस्ट से आउट हो चुके हैं और Pochettino की दो जो हैं वो मीटिंग्स हो चुकी हैं Chelsea बोर्ड के लिए और Chelsea बोर्ड और बोहिली जो स्पेशली वो काफ़ी ज़्यादा कन्विंस्ड हैं कि Pochettino जो है वो he is the right man for the for the Chelsea job. और वो जो Chelsea का Chelsea ने इतनी ज़्यादा स्पेंडिंग की थी तकरीबन 600 मिलियन की, और Chelsea जो नया टैलेंट लेकर आई है अपने स्क्वाड में, तो बोहिली को ये लगता है कि Pochettino ऐसे कोच हैं कि वो अपनी यंग टीम में से, अपने यंग स्क्वाड में से वो उनको पुश कर सकते हैं।
के अच्छे रिजल्ट्स निकालने के लिए। तो देखना यही होगा कि क्या वाकई में Pochettino वो वो Chelsea के कोच बनते हैं और अगर Chelsea और Pochettino के कोचिंग कैरियर के बारे में बात की जाए तो उन्होंने कोचिंग कैरियर अपना स्पानियोल से स्टार्ट किया था ला लीगा में, फिर उसके बाद वो Premier league मूव किए साउथहैम्पटन में, फिर स्पर्स में एक उनका बहुत अच्छा स्पेल रहा क्योंकि स्पर्स को वो स्पर्स एक मिड टेबल टीम थी, उन, उनको टॉप फोर में लेकर आए और बीच में एक आधा सीज़न ऐसा भी आया था कि जहाँ पर स्पर्स लग रहा था कि वो Premier league भी जीत सकती है, लेकिन वो नहीं जीत पाई। उसके बाद आपको पता है चैम्पियंस लीग में भी एक फाइनलिस्ट रह चुके हैं और लिवरपूल से जो है वो फाइनल हारी थी। तो काफ़ी अच्छा स्पेल रहा था Pochettino का, लेकिन उसके बाद जब वो पीएसजी में गए तो वहाँ पर भी वो कुछ इतना ख़ास नहीं कर सके क्योंकि एक स्टार स्टडी टीम थी तो वो टीम को प्रॉपरली मैनेज नहीं कर पाए। तो देखना ये होगा कि Premier league में वापस आने के बाद से क्या Pochettino Chelsea को दोबारा खोए हुए मकाम तक लेकर आ सकते हैं कि नहीं लेकर आ सकते। तो ये एक बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है Chelsea फैंस के लिए। और आ, देखते हैं कि आ, क्या बनता है क्योंकि जो टोटनहम स्पर्स है उनके साथ भी लिंक किया जा रहा था Pochettino को, लेकिन अभी तक स्पर्स ने उनके साथ कोई कांटेक्ट नहीं किया। तो इस वक्त काफ़ी ज़्यादा फेवरेट हैं Chelsea जॉब के लिए Pochettino. तो ये थी आज की दो स्टोरीज़ जो आपके साथ शेयर की। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि manchestercity और arsenal में से कौन सी टीम जो है वो टाइटल जीत सक जीतने में कामयाब हो सकती है और क्या Pochettino राइट मैन हैं Chelsea की कोचिंग जॉब के लिए। तो अगली वीडियो के में फिर मिलेंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.